हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपकी हिंदी रीडर पाठ्यपुस्तक का पार्ट दो TIRTH TILONIA पढ़ेंगे। आई होप आप सबको पार्ट एक जीवन समझ आया होगा। पार्ट नंबर दो है TIRTH TILONIA। जैसा कि इसका नाम है TIRTH TILONIA। तिलोनिया कोई तीर्थ स्थान नहीं है, पर यहाँ के लोगों के कार्यों के कारण यह एक तीर्थ बन गया है। इस पाठ के पीछे लेखक के क्या उद्देश्य हैं? कर्मठता अर्थात कर्मशील होना, अनुशासन, सहभागिता और आत्मनिर्भरता का पाठ पढ़ाना। आत्मनिर्भरता अर्थात अपने आप पर अपना कार्य खुद करना सीखना। प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण और विवेकपूर्ण उपयोग का संदेश देना। प्राकृतिक संसाधन अर्थात बिजली, पानी आदि। सांस्कृतिक विरासत, परंपरागत जानकारियों और नई तकनीक के मेल से विकास की राह पर अग्रसर होने की सीख देना। भारत में तिलोनिया नामक कोई जगह भी है, यह मुझे मालूम नहीं था। उस वक्त तक तिलोनिया के बारे में मुझे इतनी ही जानकारी थी कि वहाँ पर एक स्वावलंबी केंद्र चल रहा है। इस पाठ में जो लेखक है वह कह रहे हैं कि तिलोनिया नामक भारत में कोई जगह भी है, यह उन्हें पता नहीं था। उन्हें सिर्फ तिलोनिया के बारे में इतना पता था कि वहाँ पर एक स्वावलंबी विकास केंद्र चल रहा है, जिसे स्थानीय ग्रामवासी स्त्री पुरुष मिलजुल कर चला रहे हैं। और मैं वहाँ अपने किसी प्रयोजन से, किसी काम से नहीं जा रहा था। मैं तो केवल अपने वास्तुकार दामाद के साथ, जिन्हें वहाँ अपना कोई काम था, मात्र एक साथी के नाते जा रहा था। मुंबई को जाने वाली जनरेली सड़क, सॉरी, मुंबई को जाने वाली जर्नैली सड़क को छोड़कर हमारी जीप एक तंग राजस्थानी सड़क पर आ गई थी, पर यहाँ भी दूर दूर तक कुछ दिखाई नहीं देता था। अर्थात लेखक मुंबई की सड़क को छोड़कर कुछ तंग राजस्थान की तंग सड़कों की तरफ आ गए थे, जहाँ दूर दूर तक उन्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। केवल सपाट मैदान, कटीली झाड़ियों के झुरमुट और दोपहर का बोझिल वातावरण। फिर सहसा ही अचानक से उनकी जीप ने एक मोड़ काटा और हम तिलोनिया की छोटी सी बस्ती में पहुँच गए। बस्ती क्या थी, कुछ पुराने और कुछ नए छोटे मोटे घरों का झुरमुट थी, अर्थात उनका झुंड थी। चारों ओर चुप्पी थी और दोपहर की अलसाहट। धीरे धीरे तिलोनिया के राज खुलने लगे। पहली जानकारी तो भोजन पर बैठते समय ही हो गई, जब एक सज्जन मेरे हाथ धुलवा रहे थे। लेखक कह रहे हैं कि उनको तिलोनिया के बारे में जानकारी भोजन पर बैठते समय ही थोड़ी थोड़ी हो गई थी। जहाँ पर हम खड़े हैं उसके नीचे एक तालाब है। हम लोग तालाब की छत पर खड़े हैं। मैं अभी दाएँ बाएँ उस छिपे हुए तालाब का जायजा ही ले रहा था, जब वे कहने लगे, इस ताल में बारिश का पानी इकट्ठा होता रहता है। बरसात के दिनों में छत पर से गिरने वाला जल सीधा इसी ताल में चला जाता है। ऐसे ही बहुत से ताल तिलोनिया वासियों ने जगह जगह बना रखे। अर्थात वो जो लोग हैं तिलोनिया के, उन्होंने जमीन के नीचे एक बड़ा सा तालाब बना रखा था और उस, उस तालाब के अंदर वो बारिश का पानी संचय करते थे। लेकिन ऊपर छत को देखकर कोई कह नहीं सकता था कि इसके नीचे बड़ा सा तालाब होगा। इससे पहले कि मैं उनसे कुछ पूछूँ, उन्होंने मेरे चेहरे के भाव से ही मेरे सवाल को समझ लिया होगा। कहने लगे, इस बारिश के पानी को हम साफ़ कर लेते। अर्थात लेखक के मन में हो सकता है कि यह सवाल हो कि तुम इस पानी को कैसे साफ़ करते हो। तो उन्होंने उस प्रश्न को पहले ही भाप लिया और कहा कि इस बारिश के पानी को हम साफ़ कर लेते हैं, उसे पीते हैं, उस पानी से अपनी खेती बाड़ी करते हैं। राजस्थान की धरती तो जल के लिए तरसती है। अब तो ऐसे ही 110 ताल हमने इस इलाके में जगह जगह बना रखे हैं। हमारे स्कूलों और सामुदायिक केंद्रों में जल संरक्षण व संग्रहण की व्यवस्था की गई है। जल को इकट्ठा करने की व्यवस्था की गई। यहाँ तिलोनिया में जल के संरक्षण का प्रबंध बहुत पहले ही कर लिया गया था। लेखक पूछते हैं, इस संस्थान की स्थापना कब हुई? तो उन्होंने बताया उन्नीस सौ बहत्तर में। फिर कुछ याद करते हुए कहने लगे, यह वह जमाना था जब जगह जगह अनेक युवा लोग आगे आकर कुछ ऐसा नया करके दिखाना चाहते थे जिससे कि देश का विकास और देश के विकास में हितकारी हो। अनेक स्थानों पर अपने अपने विचार के अनुसार अनेक प्रयोग किए गए, उनमें से एक प्रयोग यह भी था। ऐसी मंडलियाँ मुख्यतः गाँव को ही केंद्र में रखकर अपने प्रयोग करना चाहती थी। मंडलियाँ अर्थात कुछ लोगों का समूह। अक्सर लोग बाग उनकी खिल्ली उड़ाया करते थे, खिल्ली अर्थात मज़ाक। पिछड़े हुए गाँव में जाकर क्या करोगे, यह प्रयोग निश्चय ही सफल हुआ। लेखक कह रहे हैं कि जो मंडलियों के कुछ लोग शहरों से गाँव में गए तो लोगों ने उनका मज़ाक बनाना शुरू किया कि पिछड़े गाँव में जाकर तुम क्या करोगे। वे बता रहे थे इसका गठन बंकर राय नाम के एक सुशिक्षित व्यक्ति ने किया। एक बंकर नाम का पढ़ा लिखा व्यक्ति था, उसने इसका गठन किया। वे अपने साथ एक टाइपिस्ट और एक फोटोग्राफर को लेकर यहाँ चले आए थे। यही उनकी मंडली थी, अर्थात उनकी मंडली में इतने ही लोग थे। यह उन्नीस सौ बहत्तर की बात है। सरकार से उन्होंने लीज पर 45 एकड़ सरकारी ज़मीन ली, साथ में तपेदिक अर्थात टीबी के मरीजों के लिए किसी ज़माने में बनाए गए सैनिटोरियम के 21 छोटे छोटे वहाँ पर मकान थे। ज़मीन को एक रुपया महीना के हिसाब से लीज पर लिया गया। संस्थान की स्थापना की गई। उन्होंने संस्थान का नाम रखा सामाजिक कार्य तथा शोध संस्थान एस डब्ल्यू आर सी। उन दिनों तिलोनिया गाँव की आबादी 2000 के आसपास रही होगी। वे सज्जन अपने प्रयासों की चर्चा कर रहे थे। मुझे बार बार गांधी जी के कथन याद आ रहे थे। मैंने गांधी जी का ज़िक्र किया तो बड़े उत्साह से बोले, आपने ठीक ही कहा है, यह संस्थान गांधी जी की मान्यताओं के अनुसार ही चलता है। गांधी जी की मान्यता है, जीवन सादापन हो, सादा हो, कर्मठ हो, अर्थात लोग कर्मशील हो, अनुशासन में रहे, आपस में कार्यों में सहभागिता हो, भागीदारी हो और लोग आत्मनिर्भर हो, अर्थात अपने आप पर निर्भर हो, ना कि दूसरों पर। यहाँ सभी निर्णय मिल बैठकर किए जाते हैं। आत्मनिर्भरता से क्या मतलब?
आत्मनिर्भरता से मतलब कि ग्रामवासियों की जो गाँव के लोगों की जो छिपी क्षमताएँ हैं, उनको काम में लाया जाए और गांधी जी के अनुसार ग्रामवासी अपनी अधिकांश बुनियादी ज़रूरतों को, उनकी बेसिक ज़रूरतों को, जो जो भी बेसिक ज़रूरत है, उनकी वस्तुओं का उत्पादन वे स्वयं करें। हमारे संस्थान का मूल उद्देश्य गाँव की गरीब जनता की सामान्य ज़रूरतों को पूरा करने के लिए परंपरागत जानकारी और व्यावहारिक अनुभव के आधार पर साझे प्रयासों द्वारा गाँव की अर्थव्यवस्था का विकास करना है। उन्होंने कहा कि उनका काम परंपरागत जानकारी और व्यवहारिक अनुभव दोनों को मिलाकर, दोनों के साझे प्रयासों के द्वारा जो गाँव की अर्थव्यवस्था है उसे सही करना है। हाथ मुँह धोकर हम लोग भोजन कक्ष की ओर बढ़ गए। बरामदे में एक और पानी के बहुत से नल लगे थे। ये किस काम के लिए? मैंने पूछा तो वे सज्जन हंस दिए। भोजन कक्ष में बैठने वाले लोग भोजन करने के बाद अपने बर्तन यहीं साफ़ करते हैं। यहाँ नौकर चाकर नहीं होते। भोजन कक्ष में अनेक पुरुष स्त्रियाँ बैठे भोजन कर रहे थे। बड़े आनंद से उन्होंने भोजन किया। पास बैठे लोगों की भाषा तो समझ नहीं आती थी, पर उनके लहजों में अपनापन झलकता था। अब हम इस पाठ को आगे कंटिन्यू करेंगे।